नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। 30 साल बाद बना बड़ा राजयोग मिथुन राशि वालों, मौका गया तो लौट के नहीं आएगा। जी हाँ, मिथुन राशि के जातकों, 30 साल के बाद यह बेहद ही महत्वपूर्ण बड़ा राजयोग बन चुका है, जो कि मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। जी हाँ, मिथुन राशि के जातकों, यह राजयोग आपके जीवन और आपके किस्मत को संवारने वाला रहेगा। दोस्तों, संपूर्ण जानकारी हम बताएंगे इस राजयोग के बारे में कि कितना फलदायी यह राजयोग मिथुन राशि के जातकों के लिए बन चुका है और आपके जीवन में हर एक मुसीबतों को कैसे ये समाप्त करने वाला है। हम इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी देंगे, विस्तार से चर्चा करेंगे मिथुन राशि के जातकों के लिए कि यह बड़ा राजयोग कितना लाभदायक आपके लिए सिद्ध साबित होगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दें और वीडियो को पूरा अवश्य देखें। मिथुन राशि वाले जातकों, अभी तक आपके जीवन में बहुत ही कुछ मुसीबतों का आना जाना लगा रहता था, यानी कि मिथुन राशि के जातक कुछ गलत नहीं करते थे, परंतु फिर भी आपको उस गलती का खामियाजा भुगतना पड़ता था। यानी जो कार्य आपने नहीं भी किया उस कार्य में आपको आपके सर मुसीबतें आ ही जाती थी। पिछले बहुत सालों से मिथुन राशि के जातक के जीवन में यही सब चल रहा था, परंतु दोस्तों अब सभी को बता दें कि पूरे 30 वर्षों के बाद इस बड़े राजयोग के कारण मिथुन राशि के जातकों के जीवन में अब एक ऐसा बदलाव आ रहा है। इनके ग्रहों की स्थितियों के जो परिणाम है कुछ ऐसे बदल रहे हैं जो कि मिथुन राशि के जातकों आप सभी के लिए बहुत ही शुभ माने जा रहे हैं। और दोस्तों, आप सभी को बता दें कि एक बार यह शुभ समय लौट कर गया तो फिर आपके जीवन में 30 वर्ष के बाद ही आएगा। दोस्तों, इस 30 वर्ष के बाद यह बड़ा राजयोग बनता है, क्योंकि यह दोस्तों जो राजयोग है यह कई यानी कि 30 वर्षों के बाद जब बनता है तभी आकर पूरा फल देता है। और इस समय आपके लिए 30 वर्षों के बाद मिथुन राशि के जीवन में आ चुका है यह बड़ा राजयोग। तो इस राजयोग के कारण आपको इस बार धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता, यानी आपके जीवन की समस्त परेशानियों को दूर करने वाला है। क्योंकि दोस्तों, इस राजयोग में मिथुन राशि वाले जातकों को बहुत तमाम खुशियां, बहुत ढेर सारी खुशियां प्राप्त होने वाली है, जिसके लिए अब बहुत से सालों से आप जिस काम में प्रयास करते आ रहे थे उस काम में अब आपको सफलता मिलती नजर आएगी। यानी मिथुन राशि के जातकों, अब आने वाले समय में आप अपने व्यापार बिजनेस में तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिलेंगे, यानी कि आपके लिए बदलाव की स्थिति देखने को मिलेगी। मिथुन राशि के जातकों, आपके कार्यों में दुगनी चार गुनी गति से भी ज़्यादा सफलता प्राप्त होने लगेगा।
और देखिए यहाँ पर क्योंकि देखिए बहुत लंबे समय से मिथुन राशि के जातकों के जीवन में कुछ परेशानियाँ चल रही थी, कुछ यानी ऐसी घटनाएँ चल रही थी जिससे आप यानी कि आगे नहीं बढ़ पा रहे थे। लेकिन इस राजयोग के कारण मिथुन राशि के जातकों के जीवन में अब यानी कि अच्छे शुभ फलों का निर्माण होने जा रहा है, आपकी सारी मुसीबतों का यानी अंत होने जा रहा है। क्योंकि दोस्तों अभी तक आपके द्वारा बनाई गई योजनाएँ भी लगातार असफल हो रही थी। यानी दोस्तों आप जो भी योजनाएँ बना रहे थे पहले, जो भी निर्णय, जो भी फैसले आप ले रहे थे, वो सभी आपके लगातार असफलता हासिल हो रही थी। तो दोस्तों यहाँ पर अब आपको हम बता दें कि अब बदलाव के साथ इस राजयोग के कारण जब यह राजयोग यानी अब बन चुका है तो इसी के साथ दोस्तों मिथुन राशि के जातकों आपके जीवन में कई सारे बड़े बदलाव आने लगेंगे। और दोस्तों आपके छोटे, चाहे छोटे कार्य हों चाहे बड़े कार्य हों, बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिलेगा और अच्छा खासा धन लाभ अर्जित करते नजर आएंगे, जिससे कि आप देखेंगे कि आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। साथ ही आप इस समय व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी और अपनी रणनीति के द्वारा आगे बढ़ते चले जाएंगे। और जो चीज़ें आपने सोच रखी थी व्यापार में करने के लिए, उसे अब पूरा करने का प्रयास करते नजर आएंगे। यानी दोस्तों अभी तक आपकी जो योजनाएं असफल रही थी, अगर उन योजनाओं का आप पूरा मेहनत के साथ अगर आप ज़मीनी स्तर पर उतारते हैं तो निश्चित तौर पे मिथुन राशि के जातकों आपको उसमें सफलता जरूर मिलेगी। दोस्तों आपके सभी कार्य अब पूरे होते नजर आएंगे। हम जिस राजयोग की बात कर रहे हैं यहाँ पर मिथुन राशि के जातकों, वह राजयोग है शनि और बृहस्पति का नीच भंग राजयोग। जी हाँ दोस्तों, यह मकर राशि में 30 वर्षों के बाद बड़ा राजयोग बनता है। जी हाँ दोस्तों, शनि ग्रह अपने स्वयं की राशि मकर राशि में है और यहाँ पर बृहस्पति यानी गुरु मकर राशि में नीच के बैठ होकर बैठे हैं, जिसके कारण यानी कि शनि अपने राशि के स्वामी हैं और गुरुदेव नीच के, जिसके कारण नीच भंग राजयोग जो 30 वर्षों के बाद बनता है एक ही राशि में। जी हाँ दोस्तों, और मिथुन राशि के जातकों आपके अष्टम भाव पे बन रहा है तो आपको इसमें आकस्मिक रूप से धन का लाभ भी होगा। यह राजयोग क्योंकि नीच भंग राजयोग बड़ा राजयोग माना जाता है, जिसके कारण अब आपके जीवन में इस राजयोग के कारण मिथुन राशि के जातकों आपके द्वारा किए गए प्रयास सफलता हासिल करेंगे। नौकरी पेशा वालों को अच्छी खासी उपलब्धि होगी और आप अपने बिजनेस व्यापार को तेजी से बढ़ाते हुए आगे बढ़ते नजर आएंगे। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, साथ ही साथ दोस्तों से सहयोग प्राप्ति होती नजर आएगी। साझेदारी में किया गया यानी व्यवसाय भी अब आपको अच्छा खासा मुनाफा देकर जाएगा। मिथुन राशि के जातकों, इसमें स्टूडेंट के लिए बहुत ही अच्छा खास रहने वाला है। साथ ही साथ यह राजयोग 30 वर्ष के बाद बना है मिथुन राशि के जातकों के लिए। अब ये अगर गया तो 30 वर्ष बाद ही आएगा, इसलिए इस मौके को मत गवाइए मिथुन राशि के जातकों, क्योंकि ये मौका एक बार गया तो वापस लौट कर नहीं आएगा। तो मिथुन राशि के जातकों, इस समय अगर आपके घर परिवार में कुछ उत्सव के माहौल भी देखने को मिल सकते हैं, घर परिवार में मिला जुला असर देखेगा, प्रेम संबंधों में इजाफा होगा, प्रेम संबंधों में मधुरता देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपके जीवन साथी से उम्मीद से कहीं ज़्यादा सहयोग प्राप्त होगा और जो अनबन चल रही थी वो अनबन दूर होगी। इस राजयोग के कारण आपका राजनीतिक क्षेत्र में भी दबदबा रहेगा, कायम रहेगी और वहाँ भी जान पहचान बढ़ेगी। और यहाँ पर लेन देन के मामले भी आपके निपटेंगे, क्योंकि पुराने जो कर्ज थे वो निपटा पाएंगे और आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही साथ यहाँ पर शत्रु विरोधी गतिविधियों से भी आपको सावधानी रखनी है और साथ ही साथ इसमें आप अपने शत्रुओं पर विजय हासिल करेंगे। कोर्ट कचहरी का कोई मामला था तो वो आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई देगा। तो मिथुन राशि के जातकों, 30 वर्ष के बाद ये जो बड़ा राजयोग नीच भंग राजयोग बन रहा है, यह नीच भंग राजयोग आपके जीवन को संवारने वाला रहेगा, आपके जीवन को बदलने वाला रहेगा। दोस्तों, यह 30 वर्ष के बाद बनता है और विशेष फल देकर जाता है। तो यह मिथुन राशि के जातकों आपके आने वाले समय में बहुत ही लाभदायक सिद्ध साबित होगा। तो मिथुन राशि के जातकों, इस राजयोग के कारण आप इस समय वाहन की खरीदारी कर सकते हैं, वाहन का सुख प्राप्त कर सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी का सुख प्राप्त कर सकते हैं। स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहेगा। प्रतियोगी परीक्षा या किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रिजल्ट आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई देगा। तो मिथुन राशि के जातकों, यह था नीच भंग राजयोग जो 30 वर्ष के बाद मकर राशि में बन चुका है, जो मिथुन राशि के जातकों की किस्मत को संवारने वाला रहेगा। तो दोस्तों, आप नीचे कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।